साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। आइए आज की इस वीडियो में हम लोग imala लिखना सीखें। imala जो कि एक अरबी भाषा का शब्द है, hindi में कहते हैं श्रुतलेख, यानी सुनकर लिखना। हम बोलेंगे, आप सुन सुनकर अपनी कॉपी पर लिखेंगे, बाद में अपना लिखा हुआ आप हमारे लिखे हुए से मिलाते चलेंगे, ठीक है। तो imala लिखना सीखें कि आज के इस वीडियो में हम एक छोटी सी कहानी लेकर आए हैं। कहानी का शीर्षक है दहेज। ये कहानी हमने स्वयं लिखी है। उम्मीद करते हैं कहानी आपको पसंद आएगी। तो आइए imala लिखने के साथ-साथ एक अच्छी सी कहानी का आनंद भी लें। तो उम्मीद करते हैं आप अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे साथ-साथ लिखने के लिए तैयार होंगे। तो लिखिए, एक राजा और एक रानी थे। एक राजा और एक रानी थे। लिखते रहिए, एक राजा और एक रानी थे। एक राजा और एक रानी थे, विराम लिख दीजिए। आगे लिखिए, उनके घर एक कन्या का, उनके घर एक कन्या का, उनके घर एक कन्या का, उनके घर एक कन्या का। आगे लिखिए, जन्म हुआ, जन्म हुआ, जन्म हुआ भी लिख लिया होगा आपने, विराम लिख दीजिए। आगे लिखिए, कन्या को पाकर, कन्या को पाकर, कन्या को पाकर, कन्या को पाकर दोनों बहुत खुश थे, दोनों बहुत खुश थे। कन्या को पाकर दोनों बहुत खुश थे। विराम लिखिए। आगे लिखिए, उन्होंने बड़े प्रेम पूर्वक, उन्होंने बड़े प्रेम पूर्वक, उन्होंने बड़े प्रेम पूर्वक कन्या का लालन पालन किया, कन्या का लालन पालन किया, कन्या का लालन पालन किया। इतना विराम लिख दीजिए और इतना आपने लिख लिया होगा, अपना लिखा हुआ मिला लीजिए, मिलाइए। एक राजा और एक रानी थे, उनके घर एक कन्या का जन्म हुआ। कन्या को पाकर दोनों बहुत खुश थे। उन्होंने उन्होंने बड़े प्रेम पूर्वक कन्या का लालन पालन किया। आगे लिखिए, जब राजकुमारी बड़ी हो गई, जब राजकुमारी बड़ी हो गई, जब राजकुमारी बड़ी हो गई, जब राजकुमारी बड़ी हो गई तब राजा ने बड़े धूमधाम से, तब राजा ने बड़े धूमधाम से, तब राजा ने बड़े धूमधाम से उसका विवाह, उसका विवाह, उसका विवाह अपने पड़ोसी राज्य के, अपने पड़ोसी राज्य के, अपने पड़ोसी राज्य के राजकुमार के साथ किया, राजकुमार के साथ किया, अपने पड़ोसी राज्य के राजकुमार के साथ किया। विराम लिख देंगे। आगे लिखें, जब राजा दहेज देने लगा, जब राजा दहेज देने लगा, जब राजा दहेज देने लगा, आगे लिखिए, तब राजकुमार ने, तब राजकुमार ने यह कहकर, यह कहकर दहेज लेने से इनकार कर दिया, दहेज लेने से इनकार कर दिया, दहेज लेने से इनकार कर दिया कि, इनकार कर दिया कि, इतना लिख लिया होगा आपने, मिला लीजिए। जब राजकुमारी बड़ी हो गई तब राजा ने बड़े धूमधाम से उसका विवाह अपने पड़ोसी राज्य के राजकुमार के साथ किया। जब राजा दहेज देने लगा तब राजकुमार ने यह कहकर दहेज लेने से मना कर दिया कि, मना कर दिया। हो सकता हमने यहाँ पर इनकार बोला हो तो आप मना ही लिख देना, ठीक है। मना कर दिया कि, मना कर दिया कि। आगे लिखिए, उसके राज्य में, उसके राज्य में, उसके राज्य में दहेज देना और दहेज लेना, उसके राज्य में दहेज देना और दहेज लेना, उसके राज्य में दहेज देना और दहेज लेना अपमान की बात माना जाता है, अपमान की बात माना जाता है, अपमान की बात माना जाता है। इसलिए हम दहेज लेकर, इसलिए हम दहेज लेकर, इसलिए हम दहेज लेकर आपको और अपने आप को, आपको और अपने आप को, आपको और अपने आप को अपमानित और माफ करना, अपमानित नहीं करना चाहते, अपमानित नहीं करना चाहते, अपमानित नहीं करना चाहते। विराम लिख दीजिए और इतना लिखा हुआ मिला लीजिए। उसके राज्य में दहेज देना और दहेज लेना अपमान की बात माना जाता है, इसलिए हम दहेज लेकर आपको और अपने आप को अपमानित नहीं करना चाहते, अपमानित नहीं करना चाहते। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपने बिल्कुल ठीक-ठीक लिखा होगा। यदि किसी शब्द को आप ठीक से ना लिख पाए हों तो उस शब्द को आप अपनी कॉपी पर बार-बार लिखिए। यदि आप ज़्यादा शब्द भूल गए हों तो वीडियो को दोबारा देखिए, तीन बार देखिए, जब तक देखिए कि जब तक कि आप इस वीडियो को पूरी तरह से कंप्लीट ना कर लें, क्योंकि imala लिखना सीखना बहुत ज़रूरी होता है। imala लिखना सीख जाएंगे तभी आप अपने आप को हिंदी में हिंदी लिखना सीखना, हिंदी लिखना पढ़ना सीखना पूरा माने। ठीक है, तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।